दोस्तों अगर आपने किसी भी तरीके से बस मेरे बताई अनुसार लगातार इस चीज का कुछ दिनों तक सैवन कर लियान है आपकी बोड़ी में इतने जवरदस्त और भैतरिन फायदे देखने को मिलेंगे कि कभी आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा जो लोग मदू में ऐसे पीडित होते हैं जिन लोगों को योन समस्य ही हो जाती है पेट की प्रोब्लम रहती है दातों की प्रोब्लम रहती है महिलाओं से जुड़ी हुई कई प्रोब्लम्स होती है विरिये का पतलापन होना पुरुशों में योन दुरुबलता का आना हाथ पर जोडों में दर्द की प्रोब्लम होना बिना काम के थक जाते हैं नहीं ऐसे लोगों के लिए तो यह है एक रामबान ओशिती की तरह काम करता है बस आपको मेरे बताए अनुसार कुछ दिनों तक इसका सैवन करना होगा दो मिनर्ट से भी कापी छोटी वीडियो रहने वाल कि मैं आपके लिए नहीं नहीं वीडियोग हमिसा लाता रहा हूं आये दोस्तों अभ जांते हैं इसनुस्के के वारे में दोस्तों आज की ओषिती है बबूल का गोंद जिया आफ रेंट्स मैं बात कर रहा उनकी समस्या का समादान बबूल का गोंद है बबूल के गोंद में उपस्तित फाइबर भूग को संतुष्ट करने में मदद करते हैं और आपके खाने की आदत को नेंतरित करते हैं पुरुषों के योन स्वास्ते के लिए बबूल का गोंद बहुती फादिमंद होता है पौरुष स्वास्ते को बढ़ाने के लिए बबूल को समाने रूप से 5-10 ग्राम की मात्रा में सैवन करना चाहिए सिग्र पतन को दूर करने के लिए बबूल की 100 ग्राम गोंद को भून कर पीस ले और इसमें 50 ग्राम अश्वगंदा मिलाएं इस मिस्रन को प्रती दिन नेमित रूप से सुबह साम गरम दूद के साथ में सैवन करें यह आपके सीमन को गाड़ा बनाने के साथ साथ ही सही भी प्रकार के सीमन के रोगों को ठीक करने में मदद करता है बबूल का गोंद महिलाओं के स्वास्ते पर भी सकरात्मक प्रभाव डालता है यदि महिलाओं दुआरा छे सब्ता तक नेमित रूप से तीन गराम बबूल गोंद का सैवन प्रती दिन किया जाता है तो महिलाओं के बांचपन के समश्या दूर हो सकती है बबूल गोंद का नियमित 7 करने से ये महिलाओं के बढ़ते वजन को भी नियंत्रीत कर सकता है